Hello everyone, how are you all? I hope you all are safe at your place. Welcome to the channel Physics Junction by T K Khural, जहाँ पे आपको फिजिक्स के टॉपिक्स बहुत ही इजी और सिंपल लैंग्वेज में कराए जाते हैं और साथ के साथ आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। स्टडी मटेरियल आपको साथ के साथ मिलता रहे ताकि किसी की भी स्टडी किसी भी वजह से रुक ना सके। सो, आज की जो हमारी वीडियो है उसका हमारा टॉपिक होगा वो होगा फ्लूइड्स एक्सर्ट THRUST. सबसे पहले तो हमें यहाँ पे दो वर्ड्स है, फ्लूइड्स और THRUST. हमें इन दोनों की मीनिंग पता होनी चाहिए। FLUID की डेफिनेशन मैंने आपको प्रीवियस जो इंट्रोडक्शन वीडियो थी उसमें क्लियर की थी। फ्लूइड्स क्या होते हैं, ये प्रॉपर्टी होती है लिक्विड्स और गैसेस की, जिसकी वजह से क्या होता है उन्हें एक्सटर्नल फोर्स प्रोवाइड किया जाता है ताकि वो मूव कर सकें, तो उसे हम क्या बोलते हैं, FLUID बोलते हैं। इसी तरह से अब THRUST है। THRUST का जो बेसिक मीनिंग होता है वो होता है कि एक तरह का हमें फोर्स प्रोवाइड करना, एक तरह एक तरह से हमें एक धक्का देना, एक तरह सडन हमने रिएक्शन देना है, सडन हमने फोर्स अप्लाई करना है ताकि जो हमारे पास सब्सटेंस है वो मूव कर सके। THRUST का बेसिक मीनिंग ये होता है। अब हम ये देखेंगे कि फ्लूइड्स जो हैं वो THRUST को कैसे एग्जर्ट करते हैं, हम वो देखेंगे। हमें पता है कि हमारे पास जो molecules होते हैं, हमने सपोज कर लिया कि FLUID के molecules को हमने किसी भी container के अंदर फिल किया हुआ है। FLUID क्या है हमारे पास, गैस है और लिक्विड्स है। उसे हमने क्या किया, किसी container के अंदर रखा हुआ है और जो molecules होते हैं फ्लूइड्स के वो क्या करेंगे, random motion में मूव करेंगे। random motion में मूव क्यों करेंगे, क्योंकि उनकी thermal velocities हैं। thermal velocities की वजह से जो molecules होंगे FLUID के वो random motion में मूव करना स्टार्ट करेंगे। और वो क्या करेंगे, अगर मूव करेंगे तो हमारे पास ये container है, container के अंदर हमारे पास ये FLUID फिल किया हुआ है हमने। जब ये मूव करना स्टार्ट कर रहे हैं तो क्या होगा, ये जो container है इसकी वॉल्स के ऊपर भी कोलाइड करेंगे। जब वॉल्स के ऊपर कोलाइड करेंगे तब क्या होता है, हमारे पास वॉल्स के ऊपर कोलाइड करके वो रीबाउंड हो जाते हैं, वो, मतलब वापस आ जाते हैं। तो इस तरह से क्या होता है, जब वो वॉल्स के साथ कोलाइड कर रहे हैं तो उनके जो momentum है उनके अंदर चेंज आएगा, उनकी जो momentum है वो चेंज आएगा उनके अंदर, ठीक है। जो molecules हैं उनकी momentum चेंज हो जाएगी और जो ये molecules हैं ये क्या करते हैं, इसी चेंज इन momentum को ट्रांसफर कर देते हैं container को। चेंज इन momentum को molecules क्या करते हैं, इस container को ट्रांसफर कर देते हैं। और ये जो हमारे पास ट्रांसफर होता है, जो नॉर्मल चेंज आता है momentum ट्रांसफर का to the walls of the container per unit time by the molecules of fluid is known as the thrust of fluid on the walls of container. इसे हम क्या बोलते हैं, THRUST बोलते हैं on the walls of container.
सो, ये है हमारे पास बेसिक इंट्रोडक्शन, बेसिक जो डेफिनेशन या फिर बेसिक हम बोल सकते हैं फ्लूइड्स की वो कि वो THRUST को कैसे एग्जर्ट करते हैं, कि वो अपने जो चेंज इन momentum है वो container को ट्रांसफर कर देते हैं। तो इस चेंज इन momentum को हम क्या कर, कहते हैं, जब ये change in momentum per unit area, एक यूनिट एरिया के अंदर कितना चेंज इन momentum हो रहा है container की FLUID के द्वारा, उसे हम क्या बोलते हैं, THRUST of FLUID on the walls of container. इसे हम बोलेंगे THRUST की इस तरह से जो FLUID है वो THRUST को एग्जर्ट कर रहा है इस container की वॉल्स के ऊपर। सो ये है हमारे पास FLUIDS EXERT THRUST. उसके बाद हमारा जो सेकंड टॉपिक है वो है अ LIQUID IN EUILLIBRIUM. हमने बात करनी है LIQUID IN EUILLIBRIUM. हमने क्या किया है, हमारे आ, हमने पता है कि जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को submerge करते हैं LIQUID के अंदर, तो वो क्या करती है, उस ऑब्जेक्ट के ऊपर जो वाटर है इन कॉन्टेक्ट, जो वाटर उस ऑब्जेक्ट के साथ कांटेक्ट में है वो क्या करता है, उसकी सरफेस के ऊपर, ऑब्जेक्ट की सरफेस के ऊपर क्या करता है, फोर्स एग्जर्ट करता है। और ये जो फोर्स होता है ये क्या होता है, normal होता है। Normal मीन्स परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, मीन्स 90 डिग्री एंगल पे होगा। तो इसे समझने के लिए हमने क्या किया कि हमारे पास कोई भी फोर्स F है वो क्या कर रहा है, फोर्स एग्जर्ट कर रहा है LIQUID के द्वारा, जो फोर्स एग्जर्ट कर रहा है LIQUID किसी भी सरफेस के ऊपर, किसी भी ऑब्जेक्ट के सरफेस के ऊपर, और उसके साथ एंगल बना लेता है थीटा, उसके साथ एंगल बना लेता है theta with the parallel direction, parallel direction में एंगल बना लेता है थीटा। तो उसके बाद क्या होगा, एक रिएक्शनल फोर्स होगा, ये रिएक्शनल फोर्स है, रिएक्शनल फोर्स आएगा उसे कंपनसेट करने के लिए। जब वो रिएक्शनल फोर्स क्या होता है, उस LIQUID के फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, उसको कंपनसेट करना है। तो इसको हमने, ये जो रिएक्शनल फोर्स है, ये थीटा एंगल बना रहा है, इस रिएक्शनल फोर्स को हमने क्या कर दिया, टू रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में डिवाइड कर दिया। हमने क्या किया, टू रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में डिवाइड कर दिया, एफ कोस थीटा और एफ साइन थीटा। यहाँ पे थीटा है, जहां पे थीटा एंगल होगा वहां पे हमेशा कोस थीटा आता है, और उसके अपोजिट जो परपेंडिकुलर होता है, normal होगा, वहां पे क्या आएगा, साइन थीटा आता है। तो हमने क्या कर लिया, दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में उसको डिवाइड कर लिया। जो एफ कोस थीटा है ये क्या है, जो वाटर की डायरेक्शन है, LIQUID की डायरेक्शन है, उसके पैरेलल डायरेक्शन में है। जो सरफेस है उसके पैरेलल डायरेक्शन में है, LIQUID की सरफेस के पैरेलल डायरेक्शन में। और जो एफ साइन थीटा है वो LIQUID की सरफेस की परपेंडिकुलर डायरेक्शन में प्रेजेंट है। तो हमने क्या किया कि जो LIQUID है उसके ऊपर वो रेस्ट पे प्रेजेंट है, मीन्स कि वहां पे कोई भी मतलब टेंजेंशियल फोर्स का वो अपोज नहीं कर सकता है। तो जिसकी वजह से क्या होगा कि हमारे पास जो LIQUID है वो पैरेलल डायरेक्शन में फ्लो करना स्टार्ट कर देता है to the component F cos theta. यहाँ पे कोई भी टेंजेंशियल फोर्स नहीं होगा, जिसकी वजह से LIQUID क्या करता है, एफ कोस थीटा जो हमारे पास कंपोनेंट है फोर्स का, उसके पैरेलल डायरेक्शन में फ्लो करना स्टार्ट कर देता है, मीन्स इस डायरेक्शन में फ्लो करता है, जिसकी वजह से क्या होगा कि एफ कोस थीटा यहाँ पे बन गया और लिक्विड हमारे पास क्या है, रेस्ट पे प्रेजेंट है, इसलिए हमारे पास कोई भी कंपोनेंट नहीं होगा फोर्स का जो कि पैरेलली एक्ट कर सके लिक्विड के साथ। फोर्स का कोई भी कंपोनेंट नहीं होगा, मतलब लिक्विड के पास फोर्स का कोई भी कंपोनेंट नहीं होगा कि वो पैरेलल डायरेक्शन में फ्लो कर सके। क्यों? क्योंकि जो लिक्विड है हमारा वो रेस्ट पोजीशन पे प्रेजेंट है। तो इसीलिए क्या होगा कि हमारे पास वो रेस्ट पे प्रेजेंट है तो हमारे पास जो एफ है वो तो जीरो नहीं हो सकता, जो फोर्स है हमारा वो जीरो नहीं हो सकता। तो हमारे पास यहाँ पे जीरो किसको होना पड़ेगा, कोस थीटा को। मीन्स हमारा जो एंगल है कोस थीटा को जीरो होना पड़ेगा। कोस थीटा जीरो कब होगा, कोस 90 पे। तो थीटा हमारे पास यहाँ से क्या आ गया, 90 डिग्री आ गया। मीन्स हमारे पास क्या होगा, 90 डिग्री यहाँ पे थीटा होगा, जिसकी वजह से हमारे पास कोस थीटा जो है वो जीरो हो जाएगा। अब देखो यहाँ से क्या हुआ कि हमारे पास थीटा एंगल जीरो हो गया, मीन्स ये वाला एंगल जीरो हो गया, cos theta means it means कि ये खत्म हो चुका है, force cos F cos theta जो है वो खत्म हो चुका है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारे पास जो लिक्विड रेस्ट पे प्रेजेंट है उसके ऊपर जो फोर्स होगा, लिक्विड जो रेस्ट पे प्रेजेंट है और उस लिक्विड के अंदर जो हमारे पास ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है उसके ऊपर जो फोर्स होगा वो नॉर्मल फोर्स लगेगा। Normal force means 90 degree angle पे फोर्स लगेगा। जो ये वाला फोर्स है पैरेलल फोर्स है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसी तरह से हमने क्या लिया, हमने दूसरी सिचुएशन ले ली है जहां पे हमने क्या किया, ऑब्जेक्ट को हमने लिक्विड के अंदर सबमर्ज किया है जो कि रेस्ट पे प्रेजेंट है, ये लिक्विड रेस्ट के ऊपर प्रेजेंट है और जो फोर्स एग्जर्ट होगा लिक्विड के द्वारा on the surface of objects, objects की जो अलग अलग फेसेस पे हमने जो ये डायरेक्शंस है एरो की, वो हमने फोर्स की डायरेक्शन को दिखाया है, वो क्या करेगा, इनसाइड फोर्स लगेगा। लिक्विड क्या करता है, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर क्या करेगा, फोर्स एग्जर्ट करेगा इनवर्ड डायरेक्शन में। हमने एरोस के साथ शो किया हुआ है। मीन्स ऑब्जेक्ट है उसकी फेसेस से देखें तो ये क्या है, नॉर्मल है, उसकी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है। तो मीन्स कि हमारे पास यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है वो हमेशा क्या लग रहा है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लग रहा है। जो हमारा पैरेलल वाला फोर्स होगा वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। थीटा 90 इक्वल, मतलब थीटा इक्वल टू 90 की वजह से जो पैरेलल फोर्स है वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि जो हमारा लिक्विड है वो रेस्ट पे प्रेजेंट है। इसी तरह से जो टोटल नॉर्मल फोर्स एग्जर्ट होगा लिक्विड के द्वारा, जो नॉर्मल फोर्स लिक्विड एग्जर्ट कर रहा है उसका क्या होगा, जो टोटल होगा On the given surface in contact with it is called the thrust of liquid on that surface. Means कि हमारे पास जो टोटल होगा इस नॉर्मल फोर्स का, जो कि आ, मतलब जो लिक्विड सरफेस के साथ कांटेक्ट है, कांटेक्ट में है ऑब्जेक्ट के, उसको हम क्या बोल रहे हैं कि thrust of liquid on that surface. वो क्या होगा, उस लिक्विड का THRUST होगा ऑन दैट सरफेस। इसे क्या हम बोलते हैं, इससे हम बोल सकते हैं कि जो हमारा लिक्विड है वो EUILLIBRIUM में है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो फोर्स है वो नॉर्मल डायरेक्शन में अप्लाई हो रहा है। तो इसके बाद अगर हम बात करते हैं THRUST की, THRUST के जो SI यूनिट्स की अगर हम बात करें तो THRUST हमने क्या बोला है, एक तरह से फोर्स है, एक सडन फोर्स है। तो इसकी जो यूनिट्स होंगी SI यूनिट्स वही होंगी जो फोर्स की होंगी। फोर्स की SI यूनिट्स क्या होती हैं, NEWTONS, और फोर्स की जो CGS यूनिट्स हैं वो क्या होती हैं, DYNES होती हैं। सो यहाँ पे ये टॉपिक खत्म होते हैं दोनों। एक तो हमने किया था THRUST, sorry FLUID EXERTS THRUST, एक हमने ये टॉपिक किया था और सेकंड हमने किया है LIQUID IN EUILLIBRIUM। सो ये एक दूसरे के साथ क्या इंटरकनेक्टेड है, आपको पता होना चाहिए फर्स्ट टॉपिक भी और सेकंड टॉपिक भी easily. So that was it for today's video. I hope आपके लिए ये वीडियो कुछ ना कुछ बेनिफिशियल रही होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ताकि बाकी लोग भी इससे अपना बेनिफिट ले सकें। Thanks for watching.